जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीतू और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel army GK in Hindi and army running पर। तो दोस्तों, जिनका भी एग्ज़ाम जिनका भी एग्ज़ाम है 28 फरवरी को 28 फरवरी को जिनका भी एग्ज़ाम है, बिल्कुल उनके लिए ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों, इस वीडियो में सामान्य ज्ञान के 15 क्वेश्चन मैं लाई हूँ। तो आपका जो एग्ज़ाम है उसमें भाग अ में सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। भाग अ में जो है वो सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो प्रत्येक क्वेश्चन जो है आपका दो नंबर का होता है। तो दोस्तों, वीडियो को आप पूरा देखिए और सारे ही क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़िए और ध्यान से सॉल्व करें। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, रंगा स्वामी कप किस खेल से संबंधित है? तो रंगा स्वामी कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों याद रखिए, खेल से एक न एक क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, तो आपको क्या है, सभी जो कप होते हैं, जो खेल से संबंधित होते हैं, ट्रॉफियाँ, ये सब आप याद कर लीजिएगा। और किस खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं, ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो रंगा स्वामी कप किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन है फुटबॉल, हॉकी, लॉन टेनिस या फिर बैडमिंटन। तो इसका सही आंसर जिनका भी हॉकी है, हॉकी ऑप्शन बी, जिनका भी आंसर बी है उनका आंसर बिल्कुल सही है। रंगा स्वामी कप किस खेल से संबंधित है? तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन बी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रेणी कौन सी है? ऑप्शन है विंध्य है, सह्याद्री, अरावली या फिर हिमालय। तो इसका सही आंसर है अरावली, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर है। भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रेणी आपसे पूछा जाए, अरावली आपका बिल्कुल सही आंसर है। और हिमालय जो है एक वलित पर्वत है, वलित पर्वत है ए हिमालय। हिमालय जो है आपका वलित पर्वत है, वलित पर्वत है हिमालय।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी? भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी? ऑप्शन उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर या फिर उन्नीस सौ उनसठ। तो ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िए, आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी? तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ तिहत्तर में। उन्नीस सौ तिहत्तर आपका बिल्कुल सही आंसर है। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत भारत में कब हुई थी? उन्नीस सौ तिहत्तर आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, आगरा शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो नदी किनारे बसे शहरों को आप ज़रूर देख लीजिएगा। आगरा शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो ऑप्शन है सरयू, ताप्ती, गोमती या फिर यमुना। तो आगरा शहर यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन डी। और लखनऊ जो है गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। लखनऊ गोमती नदी के किनारे। तो लखनऊ से आपसे पूछा जाए कि किस नदी के किनारे बसा हुआ है, तो गोमती आपका बिल्कुल सही आंसर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, पंचमहल किस जगह स्थित है? पंचमहल किस जगह स्थित है? ऑप्शन है लखनऊ, फतेहपुर सीकरी, सिकंदराबाद या फिर आगरा। तो पंचमहल किस जगह स्थित है? तो इसका सही आंसर है फतेहपुर सीकरी। फतेहपुर सीकरी ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर है। तो आप बताइए कि पंचमहल किसने बनवाया? तो अकबर ने। अकबर ने ये पंचमहल बनवाया था फतेहपुर सीकरी में। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, केदारनाथ मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो दोस्तों क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और सारे ही क्वेश्चनों को आप नोट कर लीजिए, काफ़ी इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो दोस्तों देखिए क्वेश्चन क्या है, केदारनाथ मंदिर किस देवता को समर्पित है? ऑप्शन है ब्रह्मा, गणेश, विष्णु या फिर शिव। तो केदारनाथ मंदिर ये आपके उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में है और ये जो है शिव को समर्पित है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन डी।
ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन है, मालगुड़ी डेज पुस्तक के रचनाकार कौन है? मालगुड़ी डेज पुस्तक के रचनाकार कौन है? तो ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद, अरुंधति रॉय, आर के नारायण या फिर विमल जालान। तो मालगुड़ी डेज पुस्तक के रचनाकार कौन है? तो इसका सही आंसर सभी को पता होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में आपके बार बार पूछा जाने वाला ये क्वेश्चन है, मालगुड़ी डेज पुस्तक। तो इसका सही आंसर है आर के नारायण। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर है। मालगुड़ी डेज जो पुस्तक है उसके रचनाकार हैं आर के नारायण। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक प्राचीन वेद कौन सा है? सर्वाधिक प्राचीन वेद कौन सा है? ऑप्शन है सामवेद, ऋग्वेद, अथर्ववेद या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सबसे प्राचीन वेद पूछा है, तो इसका सही आंसर है ऋग्वेद। दोस्तों वेद कितने प्रकार के होते हैं? तो चार। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। वेद होते हैं चार। तो कौन कौन से वेद होते हैं? सामवेद, ऋग्वेद, अथर्ववेद या फिर यजुर्वेद और यजुर्वेद। और सबसे प्राचीन वेद जो होता है वो ऋग्वेद है और सबसे न्यूनतम जो नया है वो है अथर्ववेद। दोस्तों सामवेद में जो है आपका गीत संगीत और अथर्ववेद में जादू टोना ये आपका है इसके अंदर। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है। भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है। तो ऑप्शन है सहारा, अटाकामा, गोबी या फिर थार। तो बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है थार। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर है। और दोस्तों संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो सहारा आपका सही आंसर है। अगर संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल पूछा जाए तो सहारा आपका आंसर होगा। तो भारत का यहाँ पे पूछा है तो भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है थार। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो एक और क्वेश्चन बहुत इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन है, दार्जिलिंग किस राज्य में स्थित है? दार्जिलिंग किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, सिक्किम या फिर मिजोरम। तो इसका सही आंसर है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल दार्जिलिंग जो है पश्चिम बंगाल में स्थित है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर है। तो दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए, लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम कहाँ स्थित है? लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन है चेन्नई, बेंगलुरु, दिल्ली या फिर हैदराबाद। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम स्थित है। तो इसका सही आंसर हैदराबाद है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन डी हैदराबाद में है Lal Bahadur Shastri stadium. Option D आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? तो ऑप्शन है शेरशाह, बाबर, चंगेज खां या फिर अकबर। काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, मुगल वंश की स्थापना किसने की? तो ऑप्शन है शेरशाह, बाबर, चंगेज खां या फिर अकबर। तो इसका सही आंसर है बाबर, बिल्कुल सही आंसर है बाबर। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, भारत का मुख्य खाद्यान्न कौन सा है? भारत का मुख्य खाद्यान्न कौन सा है? तो ऑप्शन है चावल, गेहूं, मक्का या फिर ज्वार बाजरा। तो भारत का मुख्य खाद्यान्न कौन सा है? तो इसका सही आंसर है चावल। चावल आपका बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर है। भारत का मुख्य खाद्यान्न कौन सा है? चावल आपका बिल्कुल सही आंसर है। और दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि चावल कौन सी फसल है, रबी, खरीफ या फिर जायद। आप बताइए कि चावल कौन सी फसल है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन काफ़ी इम्पोर्टेंट, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसने दिया था? ऑप्शन है लाला लाजपत राय, नेहरू, भगत सिंह या फिर सुभाष चंद्र बोस। तो तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये नारा किसने दिया? तो इसका सही आंसर है सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस आपका बिल्कुल सही आंसर है।
तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगला क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आने वाली कोई भी वीडियो आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों जो भी नौजवान हमसे नए जुड़े हैं, अगर उन्होंने पहले से मौजूद वीडियो को नहीं देखा है तो उनसे कहूँगी कि आप प्लेलिस्ट में जाइए और सारी वीडियो वहाँ पे मौजूद हैं, आप उनको ज़रूर वॉच करें। तो दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में कितने शेर दिखाई देते हैं? तो भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में कितने शेर दिखाई देते हैं? तो ऑप्शन है तीन, दो, एक या फिर जीरो। तो भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में कितने शेर दिखाई देते हैं दोस्तों? तो इसका सही आंसर है तीन। तीन आपका बिल्कुल सही आंसर है, तीन शेर दिखाई देते हैं भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर है। तो दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन। उम्मीद है आपने सारे ही क्वेश्चनों को बहुत अच्छे ढंग से किया होगा। और दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।